हेलो दोस्तों, welcome once again in your own YouTube channel. आज हम बात करेंगे एक ड्रग जिसका नाम है allopurinol, और लास्ट में हम देखेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो अब तक एग्जाम में पूछे गए हैं। Allopurinol के बारे में हम जो इंफॉर्मेशन हम कवर करेंगे इस लेक्चर में, उसमें देखेंगे हम mechanism of action, pharmacokinetics, drug interaction, adverse effects, precaution and indication, caution, uses, dosage form और डोज। तो स्टार्ट करते हैं allopurinol की कहानी। देखिए, स्टार्ट करते हैं Gout. Gout क्या है? Gout is a metabolic disorder, मतलब मेटाबॉलिज्म में गड़बड़ है, और ये मेटाबॉलिज्म है प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म में। तो हम कह सकते हैं कि gout is a metabolic disorder related to purine. अब सवाल उठता है Gout क्यों हुआ, तो ये है पहला कारण आपके सामने, decrease uric acid excretion. Body के अंदर से यूरिक एसिड का निकलना कम हो जाता है, और उसका कारण है एक तो एज, और दूसरा कारण है ड्रग्स जैसे डायूरेटिक्स और एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग। दूसरा कारण है increased uric acid production. Body के अंदर यूरिक एसिड बहुत ज्यादा बनने लग गया, तो स्वाभाविक है बॉडी जितना निकाल नहीं पाती उससे ज्यादा यूरिक एसिड बन रहा है, तो बॉडी के अंदर जमा होना स्टार्ट हो जाता है। अब ऐसा क्यों हुआ? वो इस कारण हुआ, मतलब chemotherapy and radiation in cancer. Cancer patient के अंदर केमोथेरेपी और रेडिएशन की वजह से क्या है, सेल्स बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट हो जाते हैं, यूरिक एसिड ज्यादा बनता है और वो जमा होना स्टार्ट हो जाता है। तो इन दोनों कारणों से क्या डेवलप हुआ, एक तो Gout डेवलप हुआ और इस कारण से भी Gout डेवलप हुआ। तो अल्टीमेटली क्या हुआ उसका रिजल्ट, उसका रिजल्ट ये हुआ आपके सामने, और there is increase level of uric acid, और यूरिक एसिड जमा हो जाता है यूरेट क्रिस्टल्स ब्लड में और जॉइंट्स में, मतलब जो बॉडी के जॉइंट्स है उसमें जमा होना स्टार्ट हो जाएगा और उसकी वजह से ये सिम्टम्स आ जाते हैं। ये देख सकते हो जॉइंट्स के अंदर रेडनेस, फिर पेन, इन्फ्लामेशन और स्वेलिंग, सूजन आ जाती है। तो ये है सिम्टम्स किसके, Gout के। तो मेन कारण क्या रहा कि यूरिक एसिड ज्यादा हो गया बॉडी के अंदर, बॉडी निकाल नहीं पा रही और वो जॉइंट्स में जमा होना स्टार्ट हो गया। अब कई दवाएं हैं ठीक करने के लिए, अब वो दवाओं का क्लासिफिकेशन के लिए मैंने एक अलग वीडियो अपलोड कर रखा है, उसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब करें, और अगर आपको पसंद आता है वीडियो तो आप लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। आगे वीडियो कौन सा है उसकी जानकारी के लिए आप बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही वीडियो रिलीज हो आपके पास प्रायर नोटिफिकेशन आ सके। तो हम बात कर रहे हैं allopurinol की। तो दो कारण थे, एक तो यूरिक एसिड कम।
जा रहा है बॉडी से और दूसरा ज्यादा बन रहा है। तो allopurinol कैसे काम करता है और क्या फार्माकोलॉजी है देखते हैं हम। ये रही आपके सामने allopurinol के बारे में। भैया allopurinol क्या है? It is a hypoxanthine analogue. ये हाइपोजेंथिन एनालॉग है। अब ये हाइपोजेंथिन क्या है? तो ये रहा स्ट्रक्चर आपके सामने, आप देख सकते हो, ये है हाइपोजेंथिन और ये है allopurinol. अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो देखो ये basic ring structure, this is basic ring structure of allopurinol. देखते हो आप कि डिफरेंस सिर्फ यही का है, मतलब दोनों सिमिलर हैं, इसीलिए इसका नाम है हाइपोजेंथिन एनालॉग। दूसरी चीज है, अब बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, ये कैसे काम करता है। भैया हमारी समस्या क्यों हो रही है? हमारी समस्या हो रही है इसकी वजह से यूरिक एसिड ज्यादा हो रहा है, बॉडी के अंदर ज्यादा बन रहा है। तो यूरिक एसिड किससे बनता है? यूरिक एसिड इससे बनता है, इसे बोलते हैं ज़ैंथिन। अब ज़ैंथिन कैसे बना? ज़ैंथिन बना हाइपोजेंथिन से। तो हमारे शरीर के अंदर हाइपोजेंथिन से बनता है ज़ैंथिन और ज़ैंथिन से बनता है यूरिक एसिड, और यही यूरिक एसिड बॉडी से निकाला जाता है। अब ये बनता कैसे है? ये बनता है इससे। एक एंजाइम होता है जिसका नाम है xanthine oxidase. Xanthine oxidase hypoxanthine पे काम करके ज़ैंथिन बनाता है और यही ज़ैंथिन ऑक्सीडेज इसी ज़ैंथिन पे काम कर यूरिक एसिड बनाता है। हमारी दवा है कौन सी? Allopurinol. Allopurinol क्या करता है? ये जो एंजाइम है ज़ैंथिन ऑक्सीडेज, इसको इनहिबिट करता है। तो allopurinol हाइपोजेंथिन से ज़ैंथिन नहीं बनाने देगा और ज़ैंथिन से यूरिक एसिड नहीं बनाने देगा। तो ये तो है एक मैकेनिज्म। दूसरा मैकेनिज्म क्या है कि allopurinol जब बॉडी में जाता है तो मेटाबॉलिज्म के बाद ये देख सकते हो आप यहाँ पर allopurinol बन जाता है एलोजेंथिन। ये एलोजेंथिन भी ज़ैंथिन ऑक्सीडेज को इनहिबिट करता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि allopurinol और एलोजेंथिन दोनों मिलकर ज़ैंथिन ऑक्सीडेज को इनहिबिट करते हैं, जिसकी वजह से यूरिक एसिड की मात्रा कम हो जाएगी। और यही तो हम चाहते हैं कि allopurinol यूरिक एसिड को सिंथेसिस को इनहिबिट करे और इसीलिए इसको बोलते हैं यूरिक एसिड सिंथेसिस इनहिबिटर। तो यह है आपका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन allopurinol का। ओवरऑल हम कह सकते हैं inhibition of xanthine oxidase is the mechanism of allopurinol. देखिए अब हम बात करेंगे allopurinol और उसके मेटाबोलाइट के बारे में। अभी हमने देखा मैकेनिज्म में कि allopurinol पे जब एंजाइम काम करता है ज़ैंथिन ऑक्सीडेज तो बनता है एलोजेंथिन। अब हम दोनों को कंपेयर करेंगे। बात करते हैं allopurinol की, it is competitive inhibitor of xanthine oxidase. दूसरी चीज है कि इट इज शॉर्ट एक्टिंग, इसका टी हाफ दो घंटे का ही होता है। लेकिन अगर हम बात करें एलोजेंथिन की तो एलोजेंथिन क्या है? इट इज मेजर मेटाबोलाइट और इसका एक और नाम है ऑक्सीप्यूरिन, तो कंफ्यूज मत होना आप, दोनों एक ही नाम है। दूसरी कैरेक्टरिस्टिक्स है इट इज लॉन्ग एक्टिंग, इसका टी हाफ चौबीस घंटे का होता है। तीसरी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? इट इज नॉन कॉम्पिटिटिव, तो दोनों कंपेयर कर सकते हो आप, ये कॉम्पिटिटिव है नॉन कॉम्पिटिटिव है, ये टी हाफ कम है, इसका टी हाफ ज्यादा है। और जो सबसे खास बात यह है कि The alloxanthine, जिसका एक और नाम है oxypurine, it is primarily responsible for uric acid synthesis inhibition. तो जो यूरिक एसिड कम बन रहा है, यूरिक एसिड का सिंथेसिस इनहिबिशन हो रहा है, वो मेनली एलोजेंथिन के कारण ही हो रहा है। जो मेजर इफेक्ट किसकी वजह से आ रहा है? Allopurinol के मेटाबोलाइट की वजह से। तो जब ये दोनों काम करेंगे तो क्या असर होगा? ये असर होगा उसका कि in place of uric acid alone, uric acid अकेले निकलने की बजाय all three oxypurines are excreted in urine, बाकी तीनों ऑक्सीप्यूरिन्स बॉडी में निकलेंगे। Xanthine and hypoxanthine are more soluble, therefore more excretion than uric acid. Xanthine और हाइपोxanthine ज्यादा सॉल्युबल हैं, इसलिए ये ज्यादा निकलेंगे, फटाफट निकल जाएंगे और आपको इफेक्ट मिल जाएगा। बात करते हैं हम ADME मतलब फार्माकोकाइनेटिक्स Allopurinol की। About 80% of orally administered allopurinol is absorbed. 80% allopurinol he absorb होता है जो ओरली लिया जाता है टैबलेट की फॉर्म के अंदर। It is not bound to plasma protein, ये प्लाज्मा प्रोटीन से बाउंड नहीं होता, जैसे कि कई दवाएं होती हैं वो बहुत ज्यादा हाईली प्रोटीन बाउंड होती हैं, जैसे non steroidal anti inflammatory drugs. Metabolism results in the formation of alloxanthine. Allopurinol body में जाने के बाद इसका मेटाबॉलिज्म होता है और हम देख चुके हैं कि ये कन्वर्ट होता है एक्टिव मेटाबोलाइट जिसका नाम है एलोजेंथिन। नेक्स्ट जो इसकी पॉइंट है वो है लॉन्ग टर्म यूज या chronic use of allopurinol, it inhibits its own metabolism and about one third is excreted unchanged, the rest as alloxanthine. लंबे समय लेने के बाद ये खुद का मेटाबॉलिज्म ही इनहिबिट हो जाता है इसका Allopurinol का, और इतनी दवा बॉडी के अंदर नहीं मेटाबोलाइज होती और बाहर निकल जाती है ये। अब बात करते हैं ड्रग इंटरेक्शन की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हम देखेंगे कि Allopurinol के साथ कौन सी दवा नहीं देनी चाहिए या घातक हो सकती है। तो पहला है आपके सामने Allopurinol को सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन या एजोथायोप्रिन, दोनों में कोई सी भी दवा के साथ देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए। तो यह है इसका आंसर कि allopurinol inhibits the degradation of six mercaptopurine and azathioprine, therefore their dose should be reduced to one third. इनका मेटाबॉलिज्म इनहिबिट हो जाता है, तो मेटाबॉलिज्म इनहिबिट होगा तो देर से निकलेगी, इसलिए इनकी दवाएं, ये जो दवाएं हैं इनकी डोज कम कर देनी चाहिए Allopurinol के साथ। दूसरा है allopurinol plus probenecid. Probenecid shortens T half of alloxanthine and allopurinol prolongs the T half of probenecid. ये बहुत इंटरेस्टिंग ड्रग इंटरेक्शन है। प्रोबेनेसिड जो एलोजेंथिन है उसके टी हाफ को कम कर देती है और उस लेकिन Allopurinol क्या करती है, प्रोबेनेसिड के टी हाफ को बढ़ा देती है। तीसरा है allopurinol inhibits metabolism of warfarin and theophylline. ये थियोफाइलिन और वारफरिन के मेटाबॉलिज्म को इनहिबिट करता है।
नेक्स्ट आपके सामने allopurinol प्लस एम्पीसिलिन। अगर allopurinol को एम्पीसिलिन के साथ दे दिया जो एंटीबायोटिक है, स्किन रैशेज में आकर स्किन रैशेज हो सकते हैं। इस तरह की कहानी दिख सकती है कि स्किन पर रैशेज दिख सकते हैं पेशेंट के। अब हम बात करेंगे साइड इफेक्ट की, कौन से साइड इफेक्ट है allopurinol के। तो हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस में अकर जैसे rashes, fever, malaise and muscle pain. फिर है Steven Johnson syndrome is rare but serious risk. Steven Johnson syndrome होता तो है लेकिन बहुत रेयर है ये। Gastric irritation, headache, nausea and dizziness. Gastric irritation मतलब जीआईटी के अंदर इरिटेशन, हेडेक सिर दर्द, नोजिया और डिजीनेस गहल आएगी, मतलब नींद जैसा सेंसेशन है, और नोजिया मिचली। हम बात करेंगे प्रिकॉशन एंड कॉन्ट्राइंडिकेशन, किस चीज का ध्यान रखना है ये लेते समय। It is contraindicated in hypersensitive patients and during pregnancy and lactation. जो हाइपर सेंसिटिव पेशेंट है, जिनको इससे एलर्जी है, उसको नहीं लेना है। प्रेगनेंसी और जो माएँ दूध पिलाती हैं उनको नहीं लेना है। It should be cautiously used in elderly, children and in patients with kidney और liver disease. बुजुर्ग लोग, बच्चे और पेशेंट जिनको किडनी या लीवर की समस्याएं, उनको ढंग से यूज करना है इसको। इसको और याद रखने के हिसाब से, मेमोराइज करने के हिसाब से ये रहा फिगर आपके सामने कि जो प्रेग्नेंट लेडी हैं उनको नहीं लेना है, जो माताएं दूध पिलाती हैं, फीडिंग मदर्स, उनको नहीं लेना है। बात करते हैं यूजेस, कहाँ कहाँ काम आता है। तो ये है आपके सामने पहला, it is first choice drug in chronic gout. लंबे समय तक अगर इसको क्रोनिक Gout है तो पहली चॉइस यही है। दूसरा है use secondary hyperuricaemia due to cancer chemotherapy और रेडिएशन और थाइजाइड्स और अदर ड्रग्स। जो हाइपर यूरिकीमिया का मतलब है यूरिक एसिड ज्यादा हो जाता है बॉडी के अंदर, उसी को बोलते हैं हाइपर यूरिकीमिया। मतलब हाइपर यूरिकीमिया कैरेक्टरिस्टिक्स है Gout का। अब सेकेंडरी इसलिए क्योंकि यहां पर जिस कारण से होता है वो है कैंसर की दवाएं लंबे समय तक लेने से, रेडिएशन की वजह से, थाइजाइड्स या एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग लेने की वजह से। तो अगर ऐसा होता है तो it can be controlled by allopurinol. Allopurinol से कंट्रोल किया जा सकता है। It can even be use prophylactically in this situation. इसको प्रोफाइलैक्टिकली यूज भी ले सकते हैं, मतलब ये डेवलप ना हो उससे पहले आप स्टार्ट कर सकते हो। जब भी किसी पेशेंट को कैंसर की दवाएं स्टार्ट हो या थाइजाइड्स डाययूरेटिक स्टार्ट हो या फिर कोई दूसरी ड्रग जैसे एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग स्टार्ट हो तो allopurinol साथ में दी जा सकती है। It potentiates 6-mercaptopurine और azathioprine in cancer chemotherapy and immunosuppressant therapy. ये जो दवाएं हैं सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन और एजाथायोप्रिन, ये इनके एक्शन को बढ़ाती है, इनकी डोज को बढ़ाती है क्योंकि इसका मेटाबॉलिज्म कम होता है इसलिए।
अब बात करते हैं हम डोज की। तो डोज है, स्टार्ट होती है 100 एम जी वन डे, मतलब once in a day, and it gradually increases as need to 300 mg per day, और धीरे धीरे उसको बढ़ाया जाता है, 300 mg पर डे दिया जाता है, मैक्सिमम 600 mg पर डे, ज्यादा से ज्यादा 600 mg एक दिन में दी जा सकती है पेशेंट को। इस स्लाइड में हम आपको कुछ प्रिपरेशंस बताएंगे जो ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल है, जिसमें allopurinol है। जैसे ये है आपके सामने टैबलेट, allopurinol की टैबलेट, ये है आपके सामने जाइलोप्रिम नाम का ब्रांड आता है, फिर यह है इंजेक्शन allopurinol सोडियम इंजेक्शन आता है 500 mg का, फिर है allopurinol टैबलेट, ये इस कंपनी की है, कंपनी का नाम आप देख सकते हो, सिप्ला की भी आती है allopurinol टैबलेट सिप्लोरिक 300, फिर आता है allopurinol टैबलेट आईपी सिप्लोरिक 100 और जाइलोरिक। इसके अलावा और भी ब्रांड है, लेकिन हमने आपको जो मेन ब्रांड है वो सेलेक्ट करके बताए। तो आइए बात करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो आज तक पूछे गए हैं allopurinol पर अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में और यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है allopurinol is dash analogue, किसका एनालॉग है allopurinol? तो इसका आंसर है हाइपोजेंथिन। अगला question, name of enzyme inhibited by allopurinol. Allopurinol किस एंजाइम को इनहिबिट करता है, हमें उसका नाम देना है और ये रहा उसका आंसर जेंथिन ऑक्सीडेज। तीसरा question, allopurinol works by interfering with metabolism of. Allopurinol किसके मेटाबॉलिज्म को इंटरफेयर करता है और अपना काम करता है? अपने पास ऑप्शन है pyrimidines, amino acids, nucleic acids या प्यूरिन्स। इसका आंसर है ये रहा आपके सामने डी। चौथा question, name of active metabolite of allopurinol. Allopurinol का एक्टिव मेटाबोलाइट कौन है? मतलब allopurinol का जो मेटाबोलाइट है वो भी यहाँ पर काम करता है allopurinol के साथ साथ। ऑप्शन है alloxanthine, three methyl xanthine, uric acid, xanthine और आंसर है अपना इसके सामने ए एलोजेंथिन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है anti cancer drug contraindicated with allopurinol. Allopurinol के साथ कौन सी एंटी कैंसर ड्रग नहीं देनी चाहिए? कोई ऑप्शन है मीथोट्रेक्सेट, सिक्स थायोगुआनिन, थायोटेपा या ऑल ऑफ द अबव। क्या चारों के चारों नहीं देनी चाहिए? आंसर ये आपके सामने और आंसर है आपका बी, थायोगुआनिन नहीं देनी चाहिए। क्वेश्चन है categories of drugs long term use of which can cause development of gout. निम्न में से कौन सी कैटेगरी की जो ड्रग है उसको लेने से Gout डेवलप हो जाता है? ऑप्शन है एंटी नियोप्लास्टिक्स मतलब anti cancer drug, anti depressant depression में काम आने वाली दवाएं, एंटी साइकोटिक या ऑल ऑफ द अबव। और ये है आपके सामने Option answer A anti neoplastic मतलब एंटी कैंसर ड्रग। अब ये क्यों और कैसे हम बता चुके हैं आपके वीडियो के अंदर। True statement regarding metabolism of allopurinol. Allopurinol के बारे में कौन सा दिया हुआ स्टेटमेंट सही है उसके मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड? ऑप्शन है it inhibits metabolism of many drugs by acting as enzyme inhibitor. ये एंजाइम इनहिबिटर जैसे काम करता है और कई ड्रग का मेटाबॉलिज्म को कम करता है या इनहिबिट करता है। दूसरा ऑप्शन है it is converted into an active metabolite alloxanthine. ये एक्टिव मेटाबोलाइट में कन्वर्ट होता है जिसका नाम एलोजेंथिन है। तीसरा है it is competitive inhibitor of xanthine oxidase. ये ज़ैंथिन ऑक्सीडेज नाम का एंजाइम उसका कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है। और चौथा है अपने पास ऑल ऑफ द अबव। तो इसका आंसर यही आपके सामने तीनों के तीनों उसकी कैटेगरी में आते हैं, मतलब ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर है। लास्ट क्वेश्चन है first drug of choice in chronic gout. Chronic gout में फर्स्ट ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी है? ऑप्शन है corticosteroids, non steroidal anti inflammatory drug जिन्हें एनएसएआईडी बोलते हैं, गोल्ड या फिर allopurinol. और आंसर ये रहा आपके सामने, डी आंसर है इसका। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप लाइक कीजिए, लाइक के साथ आप कमेंट जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी नया वीडियो रिलीज हो आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंच सके। Thank you, best of luck, keep in touch.